अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के निशान पर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। शुक्रिया।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं Class 6 chapter number 1 सेटो। तो हम एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। Mcqs नंबर 1 है a dash is an order collection of object. तो यहाँ जब कलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट की बात हो रही है तो इसमें ऑलरेडी सेट सही है। सेट को हम ऑलरेडी भी डिफाइन कर चुके हैं कि सेट क्या होता है, लिंक आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। इसके बाद Mcqs नंबर 2 है power set of empty set has exactly dash subset हो। तो पावर ऑफ सेट से क्या मुराद है? फॉर एग्जांपल हमारे पास एक सेट है ए और इसमें एलिमेंट है 1 एंड 2। तो पावर ऑफ सेट से मुराद ये है कि इस सेट में कितने सबसेट हमारे पास बनते हैं। तो इस सेट में एलिमेंट की तादाद कितने हैं? 1 2, यानी दो एलिमेंट है इस सेट में। तो इसको हम इस तरह लिखेंगे 2 पावर एन ओ। यहाँ इनसे मुराद तादाद है, यानी इस सेट में नंबर की तादाद कितने हैं, तो इनकी वैल्यू हम 2 को पुट करेंगे तो 2 power 2 is equal to 4। यानी जिस सेट में एलिमेंट की तादाद 2 हो तो इसके कुल सबसेट 4 बनेंगे। अब इस Mcqs में एम्प्टी सेट की बात हो रही है तो एम्प्टी सेट में इस तरह डिनोट होता है, इसमें एलिमेंट नहीं होते यानी नंबर 0 होते हैं। तो हम 2 पावर एन की जगह यहाँ पे 0 पुट करेंगे तो 2 पावर 0 हमारे पास इक्वल है 1 के, यानी एम्प्टी सेट के कुल सबसेट सिर्फ एक बनेगा और वो खुद एम्प्टी सेट होगा। इसके बाद है which of the following two sets are equal. हमें 4 ऑप्शन गिवन है और हर ऑप्शन में दो दो Sets गिवन है कि इसमें कौन सा पेयर जो है वो बराबर है। तो ये option number 1 1 2 and 1 है तो ये बराबर नहीं है। यहाँ पे 1 2 1 2 3 है, ये भी बराबर नहीं है। यहाँ पे 1 2 3 है, यहाँ पे भी 1 2 और 3 है, सिर्फ इसका आर्डर चेंज है, बाकी एलिमेंट वही के वही है। तो ये इसमें सी वाला ऑप्शन जो है ये सही है। ये तमाम डिफिनीशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, लिंक आप डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं। इसके बाद है anything belong to set is called an dash of set. तो सेट के अंदर जो भी होते हैं, यानी सेट में फॉर एग्जांपल यहाँ पे स्मॉल ए है तो ये स्मॉल ए जो है ये एलिमेंट ऑफ सेट ए है। तो यानी सेट के अंदर जो भी हो इसको एलिमेंट्स कहा जाता है, तो इसमें एलिमेंट्स ये सही है। इसके बाद है a set which described with the help of a statement is called dash form. तो सेट के जनरली 3 फॉर्म है, एक फॉर्म है टेबुलर फॉर्म। टेबुलर फॉर्म किस तरह होता है? फॉर एग्जांपल इसको हम इस तरह लिखें, A is equal to 1 2 3, तो ये है टेबुलर फॉर्म ऑफ सेट हो। और ये क्या है? ये नेचुरल नंबर है, set of first 3 natural number. इसको अगर हम इस तरह लिखें, set of first 3 natural number, तो इसको डिस्क्रिप्टिव मेथड कहा जाता है, यानी इसको हमने एक स्टेटमेंट में बयान किया, तो यह डिस्क्रिप्टिव जो है ये सही है। इसके बाद है the null is considered to be a dash of every set हो। तो नल एम्प्टी सेट को कहा जाता है और ये एक रूल है सेट का कि empty set is subset of every set हो, तो यहाँ पे सबसेट जो है ये सही है। इसके बाद है the set of all subset of a set is called dash set हो। तो इसमें पावर सही है, यानी एक सेट है फॉर एग्जांपल ए बी, तो इसके जितने भी सबसेट है इसके कुल 4 सबसेट बनते हैं, एक एम्प्टी सेट हो, दूसरा ए, फिर बी और फिर इटसेल्फ ये सेट ए बी, तो इसको पावर सेट कहा जाता है, तो इसमें पावर सही है। इसके बाद हमें एक सिंबल गिवन है कि is the symbol of dash हो, तो ये जो है ये मेंबर का सिंबल है, इसको ये भी कहा जाता है या बिलोंग टू, तो इसमें मेंबर वाला ऑप्शन जो है ये सही है। इसके बाद है if a set has 4 elements then its power set will contain element equal to dash element. तो इसको अभी हमने यहाँ पे भी लिखा 2 पावर एन, तो 2 पावर एन यानी 2 पावर यहाँ पे 4 एलिमेंट है तो 4, यानी 2 को अगर हम 4 टाइम मल्टीप्लाई करें, 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2, तो वो 16 के बराबर है। तो जिस सेट में एलिमेंट की तादाद 4 हो तो उसके कुल सबसेट कितने बनेंगे? 16। तो पावर सेट इसका क्या होगा? 16। इसके बाद है if A is equal to 1 2 3 and B is equal to 1 2 3 4 5, then A is dash subset of B। तो इसमें प्रॉपर सही है, इसको हम ऑलरेडी डिफाइन कर चुके हैं। इसके बाद है if E is equal to 2 4 6 and so on and O is equal to 1 3 5 are dash sets हो। तो ये जो ऑप्शन हमें गिवन है इक्वल तो ये नहीं है, इक्विवेलेंट यहाँ बुक वालों ने तो मार्क किया है लेकिन ये भी नहीं है, कंप्लीमेंट टू ईच अदर तो ये भी नहीं है, और प्रॉपर जो है ये है, तो इसमें प्रॉपर सही है, प्रॉपर सबसेट सही है, ये इक्विवेलेंट गलत है।
इसके बाद एक सेट है, इसमें सिर्फ ज़ीरो को लिखा है, is the set which has dash element, तो इसमें ऑलरेडी एक एलिमेंट है तो वन ऑप्शन जो है ये सही है। इसके बाद है two sets are said to be equal if and only if if they have the same dash हो। तो दो सेट कब इक्वल होंगे? जब दोनों के एलिमेंट्स जो है वो सेम हो, तो इसमें एलिमेंट्स जो है ये सही है। इसके बाद है the set of first ten natural numbers हो, तो फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर इसमें कौन से है? तो ये है नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होते हैं, one two three four five six seven eight nine ten, तो इसमें ये ऑप्शन जो है ये सही है। इसके बाद है which of the following sets is infinite, तो इनफाइनाइट उस सेट को कहा जाता है जिसकी कोई हद नहीं हो, यानी इसकी आखिरी नंबर या आखिरी लिमिट जो है वो मालूम नहीं हो, तो इसको इनफाइनाइट सेट कहा जाता है। तो पहला option the set of factor of set twelve, तो ट्वेल्व के जितने भी फैक्टर हैं उसका लिमिट जो है वो मालूम है। Set of first prime number less than ten, ये भी नहीं है। सेवन एट टेन थर्टीन ये भी नहीं है। फिर ये लास्ट ऑप्शन जो है one three five and so on, तो इसका जो आखिरी हद है वो मालूम नहीं है, तो इसमें ये सही है। आई होप कि आप सबको समझ आया होगा। Thanks for watching.